दोस्तों, आज के वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि लड़की पटाने के तीन मंत्र क्या हैं। दोस्तों, आज के वीडियो में आपको तीन ऐसे टिप्स दूंगा जिसे अगर आप फॉलो करते हो तो आप किसी भी लड़की को आसानी से पटा लोगे। दोस्तों, फर्स्ट टिप्स मैं आपको दूंगा, आप हमेशा सिंगल लड़की पटाने की कोशिश करें, क्योंकि सिंगल लड़कियां बहुत जल्दी पट जाती हैं। अगर आप किसी लड़की को पटाने की कोशिश कर रहे हो, आप उसे पटाना चाहते हो, तो आपको पहले अच्छी तरीके से पता कर लेना है कि वो सिंगल है या नहीं, क्योंकि वो अगर पहले से रिलेशन में है तो वो आसानी से आपसे नहीं पटेगी, क्योंकि उसका ब्रेकअप कराने में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। इसलिए हमेशा सिंगल लड़की पटाने की कोशिश करें। दूसरा टिप्स है, जब भी आप लड़कियों के सामने जाओ तो अपने बेस्ट लुक में उसके सामने जाओ। जब आपको लगे कि लड़की आपको नोटिस कर रही है, आपको देखकर स्माइल कर रही है, तो टाइम वेस्ट किए बिना मौका देखकर उससे बात करो और उससे पहले दोस्ती करने की कोशिश करो। देखो भाई, कोई लड़की तुम्हें एक वीक तक या पंद्रह दिन तक तुम्हें लाइन देगी। अगर आपने दस दिन के अंदर उससे बात नहीं की तो वो समझेगी कि आप एक डरपोक लड़के हो। हो सकता है वो आपको उसके बाद इग्नोर करे या नोटिस ही ना करे। देखो यार, लड़की के पास ऑप्शन की कमी नहीं है। एक ही टाइम पर पाँच छः लड़के उनको लाइन मार रहे होते हैं, उनके पीछे होते हैं। और जब बात ऑप्शन की होती है तो सभी बेस्ट ऑप्शन ही चुनना पसंद करते हैं। इसलिए बात करने में जल्दबाजी दिखानी चाहिए, नहीं तो बाद में हाथ मलते रह जाओगे। थर्ड टिप्स मैं आपको देना चाहूँगा, आप जाकर लड़की से बात करें और उससे दोस्ती करें। पहली बार बात कर रहे हो तो उसे प्रपोज मत कर देना। मैंने बहुत सारे ऐसे लड़कों को देखा है जो पहली मुलाकात में ही लड़की को I love you बोल देते हैं। जाहिर सी बात है, लड़की मना कर देती है और लड़के रोने लगते हैं, दुख भरी सैड सॉन्ग गाने लगते हैं। कभी भी लड़की के सामने रोना नहीं और सैड नहीं होना है, हमेशा खुश नजर आओ। लोग सोचते हैं रोने गाने से लड़की पट जाती है। लड़कियां आशिकों और मजनुओं के सिर्फ मज़े लेती हैं, बस उनको तड़पाती है। उन्हें मजनू टाइप के लड़के बिल्कुल पसंद नहीं होते हैं। एक बार जब लड़की से आपकी बात हो जाती है तो एक वीक तक उसका केयर करो, उसका सपोर्ट करो, उसके साथ फ्लर्ट करो, उसके साथ ज़्यादा से ज़्यादा टाइम स्पेंड करो, उसका भरोसा जीत लो, उसका दिल जीत लो। जब लड़की भी आपसे अपनी बातें करने लगे, अपनी बातें बताने लगे, अपने प्रॉब्लम को डिस्कस करने लगे, तो आप उसको एक रोमांटिक प्लेस में ले जाकर प्रपोज कर दो। देखना वो आपके प्रपोजल को मना नहीं कर पाएगी, वो आपको ज़रूर हाँ कर देगी।